तो हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे property of colloids के बारे में। तो गाइस इसके अंदर तीन प्रॉपर्टी आती है, Optical प्रॉपर्टी, काइनेटिक प्रॉपर्टी और इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी। तो गाइस आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Optical प्रॉपर्टी के बारे में। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे काइनेटिक प्रॉपर्टी और इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी के बारे में। तो गाइस जो Optical प्रॉपर्टी है ना, ऑप्टिकल मीन्स होता है क्या है, एक लाइट से मिलता जुलता एक वर्ड है, ठीक है। जैसे देखो हमने सपोज मान लो ना, हमने अंधेरा कमरा लिया है, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, अंधेरा कमरा है। देन यहाँ पे हमने रखा हुआ है कोलोइडल सोल्यूशन। यहाँ से क्या कर रहे हैं, जो लाइट है हम उसको पास करवा रहे हैं, ठीक है, लाइट पास करवाएंगे जो सोल्यूशन से, ठीक है। देन क्या होगा, जितने भी पार्टिकल्स, ठीक है, उसकी लाइट के अंदर आएंगे, ठीक है, जो लाइट, जो लाइट पड़ेगी ना उसके ऊपर, ठीक है, तो क्या होगा, जो लाइट है और जो पार्टिकल है, ठीक है, जो पार्टिकल है लाइट को ऑब्जर्व कर लेंगे, ऑब्जर्व करके जो अपनी इमेज है, बैकग्राउंड इमेज यहाँ बना देंगे, ठीक है। तो जैसे देखो सपोज मान लो ये है, ठीक है, देखो मैं पेन दिखा रहा हूँ ना, तो ये हमारा जो पेन है वो लाइट को ऑब्जर्व कर रहा है, देन इसकी जो बैकग्राउंड इमेज है यहाँ पे बन जा रही है। तो इस जो Optical प्रॉपर्टी, ठीक है ना, तो इस जो अपनी बैकग्राउंड इमेज बन रही है ना, तो इसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, जो Optical प्रॉपर्टी है इसकी हेल्प से हम जो प्रॉपर्टी के बारे में पता करेंगे कि उसकी साइज कैसा है, शेप कैसा है, स्ट्रक्चर कैसा है और उसका मोलिकुलर वेट क्या है, ठीक है। तो उसको मेजर करने के लिए हमारे पास चार मेथड है। तो हमारे पहला मेथड हमारे पास Tyndall effect, जो कि हमारे लाइट स्कैटरिंग के ऊपर बेस होता है। सेकंड मेथड है Ultramicroscopy और थर्ड है electron microscopy और फोर्थ हमारे पास है turbidity. तो फर्स्ट मेथड है Tyndall effect. तो गाइस इसमें हम क्या करते हैं, जैसे देखो हमारे पास एक अंधेरा वाला कमरा होता है, ठीक है, अंधेरा रूम है, देन उसमें हमने रखा हुआ है कोलोइडल डिस्पर्जन, या हम बोल सकते हैं कोलोइडल सोल्यूशन। उसमें हम क्या करते हैं, जो लाइट है इसमें से हम पास करवा रहे हैं, ठीक है, पास करवाएंगे, जितने पार्टिकल्स के ऊपर जो लाइट है पड़ेगी, देन क्या करेंगे, लाइट है, ठीक है, पड़ेगी ना, तो जो अपने पार्टिकल्स होंगे इल्यूमिनेट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, इल्यूमिनेट हो जाएंगे, मतलब चमकने लग जाएंगे। देन क्या करेंगे, जो, जो बैकग्राउंड इमेज यहाँ पे शो कर देंगे, ठीक है। जैसे ये देखो जो मैं हाथ है, ठीक है, ये हमारा क्या है, ये हाथ है ना, तो ये हमारा जो बैकग्राउंड इमेज यहाँ बन रही है ना, तो ऐसी बन जाएगी, ठीक है, इनकी इमेज। तो इसकी हेल्प से हम पता करेंगे कि जो पार्टिकल का साइज कैसा है, शेप कैसी है और उसका मोलिकुलर स्ट्रक्चर कैसा है, मोलिकुलर वेट कैसा है, ठीक है, इसकी हेल्प से हम पता कर सकते हैं। और गाइस जो अपने होमोजीनियस सोल्यूशन होते हैं ना, इसमें क्या होता है, जो पार्टिकल्स होते हैं बहुत ही स्मॉल होते हैं, इसके जो पार्टिकल्स है ना, जो इसकी बैकग्राउंड इमेज बनेगी ना, उसमें हम अच्छी तरह विजिबल नहीं कर पाएंगे, मतलब उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे अच्छी तरह। तो यहाँ पे क्या है, सेकंड है, देखो हमारे पास जो लायोफोबिक होते हैं उसमें जो विजिबिलिटी होती है ना वो मोर होती है, बट क्या होता है जो लायोफिलिक होते हैं उसमें जो विजिबिलिटी होती है अपनी लेस होती है। क्यों होती है, जैसे देखो जो लायोफोबिक होते हैं तो लायो मीन्स क्या होते हैं, सोलवेंट, और फोबिक मीन्स क्या होते हैं, हीटिंग, जो सोलवेंट से हीटिंग करते हैं। मीन्स कहने का मतलब ये है, जो अपने डिस्पर्स्ड फेस है, जैसे देखो जो अपना डिस्पर्स्ड फेस है और डिस्पर्स्ड मीडियम है, ठीक है, इन दोनों में क्या होती है, बनती नहीं है, ठीक है, तो बनती नहीं है मतलब सोल्यूबल नहीं होंगे, ठीक है। तो इसमें जो पार्टिकल्स होंगे ना हमें अच्छी तरह विजिबल हो जाएंगे बड़े बड़े, ठीक है। तो लायोफिलिक में क्या होता था, लायो मीन्स क्या होता है, सॉल्वेंट, और फिलिक मीन्स क्या होता है, लविंग, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, जैसे देखो इसमें जो अपना डिस्पर्स्ड फेस होता है और जो अपना डिस्पर्स्ड मीडियम होता है, इसमें क्या होती है, अच्छी जो सोल्युबिलिटी होती है ना, इसमें आपस में बनती है, ठीक है, आपस आपस में बनती है। तो मतलब क्या कहते हैं, जो अपना जो सोल्यूशन है ना अच्छी तरह डिजोल्व हो जाता है, तो जो पार्टिकल्स होते हैं, जो अपने डिस्पर्स फेस वाले पार्टिकल्स होते हैं, इसमें अच्छी तरह डिजोल्व हो जाते हैं, तो जिसका जो पार्टिकल का साइज होता है बहुत ही स्मॉल हो जाता है, तो इसका जो अपनी बैकग्राउंड इमेज बनती है ना अच्छी नहीं बनती है, ठीक है, तो उसमें जो विजिबिलिटी होती है अच्छी हो नहीं पाती है।
ठीक है, तो इस करके हम उसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे कि जो पार्टिकल का साइज कैसा है, शेप कैसी है और उसका मोलिकुलर वेट कैसा है। तो उसे मेजर करने के लिए हमें पास Ultramicroscopy और अपना electron microscopy की हेल्प से हम पता कर सकते हैं। तो Ultramicroscopy में हम क्या करते हैं, जैसे ये देखो हमारे पास कोलोइडल सोल्यूशन होता है, देन इसके ऊपर हम क्या करते हैं, एक रे है, ठीक है, लाइट हम यहाँ से पास करवाते हैं, यहाँ पे कंडेंस लेंस रखा हुआ है जो क्या करता है, जो लाइट को एक ही रे में भेजता है, ठीक है। कोई भी एक पार्टिकल में पड़ेगा तो जो पार्टिकल है अपना चमकने लग जाएगा, देन चमकने लग जाएगा, तो इसी के 90 एंगल पे हमने Ultramicroscopy फिक्स किया हुआ है, ठीक है। उसकी हेल्प से हम पता करेंगे कि जो पार्टिकल का साइज कैसा है, शेप कैसी है और उसका मोलिकुलर वेट कैसा है, ठीक है, इसकी हेल्प से हम पता कर सकते हैं। तो थर्ड मेथड हमारे पास है electron microscopy. तो इसमें हम क्या करते हैं गाइस, जैसे देखो तो इसमें क्या होता है, जैसे देखो हमारे पास क्या होती है, मान लो स्मॉल सी पार्टिकल है, ठीक है, इतनी छोटी सी पार्टिकल है, ठीक है, ये जिसकी इमेज बनेगी ना बहुत ही यहाँ पे बड़ी बनती है, ठीक है, लार्ज अमाउंट में बनती है, ठीक है, लार्ज इमेज बनती है। क्यों बनती है, जो अपनी electron microscopy होती है ना, इसकी जो मैग्निफिकेशन पावर होती है बहुत ही हाई होती है, और ये हम लिविंग थिंग्स के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं, ये हम नॉन लिविंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो इमेज बनेगी ना, जैसे मान लो बहुत ही स्मॉल पार्टिकल्स है, ठीक है, इस, इसको हमने electron microscopy की हेल्प से हमने मतलब यूज़ किया, आइडेंटिफाई किया है, देन इसकी जो इमेज बनी है ना बहुत ही लार्ज बनी है, इसकी हेल्प से हम पता करेंगे उसका साइज कैसा है, शेप कैसा है, स्ट्रक्चर कैसा है और उसका मोलिकुलर वेट कैसा है, ठीक है। ये हमारा लायोफिलिक के लिए यूज़ है, मतलब जो लायोफिलिक होते हैं उसमें क्या होता है, जो पार्टिकल साइज होता है ना बहुत ही स्मॉल होता है, तो उसके लिए हम electron microscopy का यूज़ करते हैं। तो फोर्थ हमारे पास है turbidity. तो गाइस इसमें हम क्या करते हैं, जैसे हमारे पास कोई भी सोल्यूशन होता है, ठीक है, तो सपोज मान लो हमारे पास है एक डिस्पर्जन सोल्यूशन है, इसमें क्या होता है, जो अपनी turbidity होती है ना, तो turbidity मतलब होता क्या है, कोई भी धुंधलापन, ठीक है। जैसे देखो इसमें जितने बड़े बड़े पार्टिकल्स होंगे, ठीक है, जितने बड़े पार्टिकल्स होंगे, जितने ज़्यादा होंगे, ठीक है, उसमें क्या होगा, धुंधलापन उतना ज़्यादा होगा, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं turbidity. जैसे ये देखो जो स्पेक्ट्रोमीटर है ना, इसकी हेल्प से हम पता कर सकते हैं कि जो अपनी turbidity है वो कितनी है, ठीक है, मतलब जितनी ज़्यादा turbidity होगी उतना मोलिकुलर वेट होगा, मतलब हम कह सकते हैं turbidity, turbidity है वो इंक्रीज होगी, देन क्या होगा, अपना मोलिकुलर वेट भी इंक्रीज होगा, ठीक है, इसके ऊपर डिपेंड करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो गाइस आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो फिर भी कोई भी डाउट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश जरूर करूंगा। तो गाइस इसके नोट्स हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में विजिट करवा दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।